PHYSIOLOGY OF THYROID GLAND का ये चौथा लेक्चर है। आज हम लोग फंक्शंस को देखने जा रहे हैं। जो सबसे पहला फंक्शन को रिपोर्ट कर रहे हैं वह है increase cellular activity. Increase cellular activities. ये सेलुलर एक्टिविटीज जो है वो बेसिकली बेसल मेटाबॉलिक रेट से कंसर्न है। मतलब ये जो एक्टिविटी होंगी ना उससे बेसल मेटाबॉलिक रेट जो है ना वो मेंटेन्ड होता है। तो जो बेसल मेटाबॉलिक रेट मेंटेनेंस जो है उसमें, उसमें क्या देखा जाता है कि एक नॉर्मल सेल का की एक्टिविटी जो है ना वो 60 से मतलब मतलब वो दो गुना तक उसका बढ़ जाता है जब बेसल मेटाबॉलिक रेट बढ़ता है। तो उसको हम लोग कैसे बोलते हैं कि under the influence, under the influence किसका, इन्फ्लुएंस ऑफ टी थ्री या टी फोर, जो भी है दोनों में से, under the influence of T three और T four basal metabolic rate increases. Basal metabolic rate जो है वो क्या होता है, इंक्रीज करता है। और इस बेसल मेटाबॉलिक रेट के इंक्रीज होने से सेलुलर एक्टिविटी, एक्टिविटीज 60% टू 100% तक इंक्रीज करता है। मतलब सेल के अंदर जो काम हो रहा है, प्रोटीन बनाना, ये करना, वो करना, ये सब इतना तक इंक्रीज कर जाता है। अब ये जब इंक्रीज कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया का एक्टिविटी इंक्रीज करेगा, माइटोकॉन्ड्रियल एक्टिविटीज इंक्रीजेस, ये भी कई गुना बढ़ जाता है। एटीपी का प्रोडक्शन इसको कहते हैं, प्रोडक्शन ऑफ एटीपी वो बढ़ जाएगा, सेल जो है वो ऊर्जावान हो जाएगा, ढेर सारा एटीपी बनने लगेगा, सेल को एकदम बल्ले बल्ले हो जाएगा, सेल एकदम खुश रहेगा कि हम ढेर सारा ऐसे करके बना रहे हैं। Sodium ion, potassium ion ATPase, ATPase pump also increase its activity, increases its activity. इसका भी काम क्या होगा, कई गुना तक बढ़ जाएगा और सेल का मतलब एक्टिविटी जो है, काम करने का जो रफ्तार है, काम करने की रफ्तार है वो काफी बढ़ेगी। दूसरा है effect on the growth. Effect on growth summary हम पिछले लेक्चर में दे चुके हैं, उसी को थोड़ी थोड़ी सी जानकारी हम लोग पुट अप कर रहे हैं। ग्रोथ में अगर हम देखें तो एक एग्जाम्पल से शुरू करते हैं। एक टैडपोल लार्वा है, ये फ्रॉग का लार्वा है, देखा जाता है कि जब इसमें थायरोक्सिन इंड्यूस किया लैब में तो देखा कि वो एडल्ट बन गया, और अगर थायरोक्सिन नहीं दिया तो वो लार्वल स्टेज में ही रह गया। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू हो गया कि अच्छा मतलब थायरोक्सिन ये अगर नहीं देंगे तो टैडपोल लार्वा लार्वल स्टेज में ही रह जाएगा, उससे आगे बढ़ेगा ही नहीं। अब आप देखें कि लार्वा से एडल्ट बनने में क्या-क्या ग्रोथ किया होगा। Growth in central nervous system ये बढ़ा, growth in skeletal system, bone and cartilages ये भी बढ़ा। तो सब, ये सब तो बढ़ने वाली बात है। ग्रोथ इन कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, ये सभी जो ग्रोथ है ना उसको रेगुलेट ये थायराइड हार्मोन करता है, इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया। तीसरा जो काम है वह है effect on body metabolism, effects on the body metabolism. Body metabolism तो इससे जुड़ा हुआ है, ये तो फैट, प्रोटीन, शुगर इन सबसे जुड़ा हुआ है। तो बॉडी मेटाबॉलिज्म को कैसे इंक्रीज करता है, गौर करिए। Rapid uptake of sugar in cells, rapid uptake of sugar in cells. Cells जो होगा वो बहुत तेजी से ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, सुक्रोज कुछ भी ऐसा है उसको टेकअप करेगा, तेजी से करेगा। उसके बाद क्या है, रैपिड क्या, glycolysis, breakdown of sugar, Krebs cycle, gluconeogenesis, हाँ, ये सभी क्या है, बड़े इंपॉर्टेंट वर्क है, इस काम को बढ़ाएगा। ये रैपिडली करवाएगा, क्या कराएगा, रैपिड इंटेस्टाइनल एब्जॉर्प्शन। हम लोग जो खाते हैं ना, खाने के बाद जब भोजन पचता है, पचने के बाद वो हमारे ब्लड में जाता है, उसको एब्जॉर्प्शन की प्रक्रिया कहते हैं। उसको भी ये तेजी से बढ़ाएगा, ठीक है। जब इतना सारा काम करेगा तो फिर रैपिड क्या रैपिड होगा? Rapid insulin secretion, insulin secretion. और शरीर जो होगा वो खुशहाल होगा, बम बम होगा। ये सब काम ये करता है। चौथे की बात करें, फोर्थ वर्क की, increases fat metabolism, increases fat metabolism, fat के मेटाबॉलिज्म को भी ये बढ़ाएगा। तो मतलब ऐसे ये जो है ना सारे जो कार्य हैं इसके बड़े महत्वपूर्ण कार्य हैं।